तो विदाउट वेस्टिंग टाइम वीडियो को शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Chatha Foods इस Company के IPO के बारे में, Company के बारे में पूरा डिटेल एनालिसिस करेंगे, Company का बिजनेस मॉडल डिस्कस करेंगे और क्या इस Company के IPO में अप्लाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, इस IPO में अप्लाई करते हो तो कितना प्रॉफिट मिलेगा, Company के grey market premium क्या चल रहा है, Listing Gain कैसा मिल सकता है, ये सभी सवालों के जवाब आज के इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। सबसे पहले Company के बिजनेस के साथ शुरुआत करते हैं। तो Company का बिजनेस एस्टेब्लिश हुआ था 1997 में और ये Company फ्रोज़न फूड इंडस्ट्री में काम करती है, मतलब Frozen Foods बनाने का ये इस Company का मेन बिजनेस देखने को मिल जाता है। अभी Company के बिजनेस को और भी ज़्यादा डिटेल में आपको मैं समझा देता हूँ। देखो ये Company क्या करती है, ये Frozen Foods को मैन्युफैक्चरिंग करती है डिस्ट्रीब्यूटर्स के थ्रू अलग अलग क्यूएसआर स्पेस में, मतलब क्विक सर्विस रेस्टोरेंट्स होता है, क्लाउड किचन्स होता है, उसके साथ साथ जो रेस्टोरेंट्स होता है, उसी के साथ साथ जो दुकानें होते हैं, तो ये सभी जगह पर ये जो फ्रोज़न फूड है था वो उसको सप्लाई करते हैं और वहाँ से इस Company का अच्छा खासा बिजनेस जनरेट होता है। तो Company का जो ज़्यादातर बिजनेस है वो बी टू बी स्पेस में देखने को मिलता है, बिजनेस टू बिजनेस अपना बिजनेस ऑपरेशन करती हुई नज़र आ जाती है। ठीक है, अभी यार Company की वेबसाइट के ऊपर जाओगे तो Company के बारे में और भी डिटेल में और अच्छी तरीके से मालूम पड़ेगा। देखो Company ने बोला है कि भाई Company सर्व करती है top notch QSR space के अंदर, उसके साथ साथ जो कैजुअल रेस्टोरेंट होता है, dining restaurants and other players को और होटल्स एंड रेस्टोरेंट को यहाँ पर से ये Company अपनी प्रोडक्टों को सप्लाई करती है। ठीक है, अभी बाकी यार इस Company का जो यहाँ पर प्लांट है वो यहाँ पर से 500 टन पर मंथ का प्रोडक्शन कैपेसिटी होल्ड करता है, जो भी एक बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। बाकी यार बेस्ट क्वालिटी और रॉ मीट यहाँ पर ये Company यूज़ करती है। उसके साथ साथ मॉडर्न एंड हाइजीन फैसिलिटीज़ का यूज़ किया जाता है, जर्मन टेक्नोलॉजी का यूज़ करके आ, ये Company अपनी फ्रूट जो फूड प्रोडक्ट्स है उसको यहाँ पर से पैकेज करती है और उसको यहाँ पर प्रोसेस करती है। ठीक है, तो आपको समझ में तो आ गया। अभी यार Company की प्रोडक्ट कैटेगरी भी देख लेते हैं, मतलब ये Company कौन कौन से प्रोडक्ट बेचती है। तो देखो ये कुछ प्रोडक्ट्स है जो ये Company मैन्युफैक्चरिंग करती हुई नजर आ जाती है। आप लोग यहाँ पर डिटेल में जाओगे तो डिटेल में भी सारी चीज़ें Company ने बताई हुई है, जैसे कि चिकन एपेटाइज़र है, वहाँ पर कौन कौन सी प्रोडक्ट्स है वो ये Company अपने फ्रोज़न फूड पोर्टफोलियो में रखी हुई है। उसी के साथ साथ मीट पैटीज़ के अंदर भी यहाँ पर बहुत सारी वैरायटीज़ देखने को मिल जाती है। ठीक है, तो ये सभी प्रोडक्ट्स है वो ये Company यहाँ पर से अपने कस्टमर्स एंड क्लाइंट्स को बेचती हुई नजर आ जाती है और वहाँ से ही इस Company का अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट होता है। ठीक है, तो अभी आप लोगों को मैंने बता दिया कि भाई Company यहाँ पर से क्या काम करती है, Company की प्लांट की प्रोडक्शन कैपेसिटी क्या है, Company का प्लांट कहाँ पर है और Company की कितनी प्रोडक्ट है। तो Company 70 से भी ज़्यादा प्रोडक्ट्स को होल्ड करती है अपने पोर्टफोलियो में और Company का जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है वो यहाँ पर से मोहाली डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलता है, जो पंजाब में सिचुएटेड है। ठीक है, बाकी यार ये Company अपनी प्रोडक्ट्स है वो यहाँ पर से total twenty nine distributors and डिस्ट्रीब्यूटर्स के थ्रू थर्टी टू सिटीज़ के अंदर ये कंपनी अपनी प्रोडक्ट्स को सप्लाई करती है और ये company 126 middle and small stand alone fast food brands को भी अपनी प्रोडक्ट्स है उसको सप्लाई करती है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर से कंपनी का बिजनेस है वो अच्छा खासा चल रहा है। बाकी यार इस कंपनी के बारे में और भी डिटेल में देखें तो देखो यहाँ पर कंपनी ने ये भी बताया कि कंपनी की टोटल फ्रोज़न फूड कैपेसिटी, मतलब टोटल ये कंपनी कितना फ्रोज़न फूड मैन्युफैक्चरिंग करती है एक साल में आ, कर सकती है मतलब, तो यार वो भी यहाँ पर मेंशन किया हुआ है सात हज़ार आठ सौ चालीस उनचालीस मैट्रिक टन के आसपास ये कंपनी टोटल फ्रोज़न फूड्स ये कंपनी मैन्युफैक्चरिंग कर सकती है, ठीक है, एक साल में, ठीक है। बाकी यार इस कंपनी के साथ टोटल 284 एम्प्लॉयज़ जुड़े हुए नज़र आ जाता है। बाकी जैसे मैंने बताया कंपनी का प्रोडक्ट पोर्टफोलियो देख सकते हो, ऐसा ही नहीं कि नॉन वेजिटेरियन प्रोडक्ट ही ये कंपनी बेचती है, ज़्यादातर प्रोडक्ट्स है वो नॉन वेजिटेरियन है और वहाँ से ही कंपनी का ज़्यादातर रेवेन्यू आता है। पर रिसेंटली इस कंपनी ने वेजिटेरियन मार्केट में भी एंट्री की है, जिसकी वजह से कंपनी अब अपने बिजनेस को और ज़्यादा एक्सपांड कर पाएगी, ठीक है। और प्लांट बेस्ड जो प्रोडक्ट्स होता है वहाँ पर भी इस कंपनी ने एंट्री ली ली ले ली है, ठीक है। बाकी यार इस कंपनी की कंपेटिटिव स्ट्रेंथ की बात करें तो बहुत सारी स्ट्रेंथ इस कंपनी ने बताई है, उसमें से मेरे को यार एक दो स्ट्रेंथ पर्सनली अच्छी लगी। सबसे पहली कंपनी के प्रमोटर्स और मैनेजमेंट का अच्छा एक्सपीरियंस, हाई टेक्नोलॉजी का यूज़ करना, और कंपनी की यहाँ पर इतने सालों की कंसिस्टेंसी, और अभी यहाँ पर कंपनी के जो बिजनेस है वो यहाँ पर अच्छा चल रहा है। कंपनी के फाइनेंशियल से उससे ज़्यादा पता चलेगा, तो कंपनी के फाइनेंशियल्स दिखा देता हूँ। तो देखो 2021 के अंदर 2022 और 23 पिछले तीन साल का डेटा आप लोगों के सामने, नो, दो सारी अमाउंट्स है वो लैक्स के अंदर है। नंबर ऑफ एसेट्स है वो चार हज़ार तीन सौ तीस लाख रुपये से पाँच हज़ार एक सौ चालीस इकतालीस लाख रुपए पर आ चुके हैं। कंपनी के जो प्रॉफिट है वो छः हज़ार एक सौ बीस लाख रुपए से उन्नीस लाख रुपए से ग्यारह हज़ार सात सौ चौबीस लाख रुपए पर आ चुके हैं। पहले ये कंपनी ने 2021 में लॉस जनरेट किया था 400 लाख रुपए का, ऑलमोस्ट 4 करोड़ रुपए इसका। उसके बाद कंपनी कोविड नाइन्टीन से उभरती हुई नजर आई और धीरे धीरे करके कंपनी वापस से प्रॉफिटेबल आती हुई नज़र आ जाती है, ठीक है। बाकी यार इस कंपनी के पास रिजर्व्स में आठ सौ बासठ लाख रुपए अवेलेबल है अराउंड अराउंड, और नौ सौ अस्सी नब्बे लाख रुपए के आसपास का कंपनी के ऊपर कर्जा है, ठीक है। बाकी ये कंपनी IPO क्यों लाना चाहती है, ऑब्जेक्टिव क्या है, तो कंपनी को यहाँ पर से एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाना है, इसलिए कंपनी को पैसों की ज़रूरत है और जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए कंपनी IPO लेकर आना चाहती है, ठीक है। बाकी इस IPO की बेसिक डिटेल्स की बात करें तो 19 मार्च से लेकर 21 मार्च तक IPO चलेगा। IPO में प्राइस बैंड है वो यहाँ पर तिरपन रुपये से लेकर छप्पन रुपये का देखने को मिलता है। एक लॉट में 2000 शेयर्स मिलेंगे। टोटल जो इशू साइज है वो चौंतीस करोड़ रुपये का है, सारा का सारा फ्रेश इशू है। B S S M A के ऊपर कंपनी लिस्ट होगी और कंपनी के प्रमोटर्स का आप लोग नाम देख सकते हो। बाकी यार इस IPO में रिटेल कोटा है वो पैंतीस परसेंट का आसपास का देखने को मिल जाता है। IPO के टाइम टेबल की बात करें तो 19 मार्च से लेकर 21 मार्च तक IPO चलेगा। IPO में अलॉटमेंट डेट 26 मार्च को है, इनिशियल रिफंड डेट 27 मार्च को, सत्ताईस मार्च को ही सुबह दस बजे ये Company शेयर बाजार में लिस्ट होती हुई नजर आ जाएगी, ठीक है। बाकी इस Company के ipo में एक लॉट के अंदर दो हज़ार शेयर्स मिलेंगे और एक लाख बारह हज़ार रुपये का मिनिमम इन्वेस्टमेंट देखने को मिल जाता है। बाकी इस ipo में प्रमोटर्स की होल्डिंग ipo आने के पहले 81.36% की थी, ipo आने के बाद की होल्डिंग सभी मेंशन नहीं करी गई है। बाकी इस Company के की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स की बात करें तो अपर प्राइस बैंड के हिसाब से मार्केट कैप 126 करोड़ रुपए के आसपास का रहेगा और इस Company का जो यहाँ पर प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो यहाँ पर 38 के आसपास, 37 के आसपास का रखा गया है, जो मेरे को ऐसा लगता है थोड़ा सा महंगा है जो मार्केट की अभी वैल्यूएशन चल रही है पीयर कॉम्पिटिटर की। बाकी यार Company का ग्रोथ रेट है वो ठीक ठाक देखने को मिल जाता है, debt to equity ratio manageable है। बाकी यार ओवरऑल जो वैल्यूएशन है वो मेरे को ऐसा लगा कि भाई थोड़ी सी ज़्यादा रखी गई है और in term of price to earning ratio, ठीक है। बाकी यार इस Company के grey market premium भी आपको मैं दिखा देता हूँ। तो Company के grey market premium अभी आठ रुपये पर ट्रेड हो रहा है और Listing Gain चौदह पंद्रह परसेंट के आसपास मिलने की पॉसिबिलिटीज़ है। जो आप लोग इस ipo में Listing Gain पर्पज़ के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो यार एक चीज़ यहाँ पर रिस्क है कि भाई Company का शेयर माइनस में भी लिस्ट हो सकता है दस पंद्रह परसेंट और प्लस में भी दस पंद्रह परसेंट में लिस्ट हो सकता है। तो इतनी यहाँ पर रिस्क लेने की कैपेसिटी है तो आप लोग Listing Gain के लिए अप्लाई कर सकते हो। बाकी यार मेरी बात करो तो मैं इस ipo में अप्लाई नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि यार इतना कम Listing Gain यहाँ पर जब होता है ना तो बहुत बार ऐसा होता है कि भाई Company के ipo में subscription अच्छा नहीं होता है तो Company के grey market premium नीचे आ जाता है और बहुत सारी कंपनियां अभी शेयर बाजार में माइनस में भी लिस्ट हो रही है, ठीक है। तो वो खाली फोकट का रिस्क मैं नहीं लेना चाहता हूँ, इसलिए मैं इस ipo में अप्लाई नहीं करने वाला हूँ। दूसरे ipo में अप्लाई करके चलेंगे जहाँ पर एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी वहाँ पर, ठीक है। तो ये था हमारा प्लान। और लॉन्ग टर्म के लिए देखने जाए तो लॉन्ग टर्म के लिए Company का ipo अभी की वैल्यूएशन के हिसाब से थोड़ा महंगा है, Company का शेयर थोड़ा सस्ता होता है, तो आप लोग इस Company के शेयर को देख में देख सकते हो Company के शेयर में लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करने के लिए। पर एक चीज़ याद रखना, Company के शेयर में गिरावट भी आ सकती है बहुत ज़्यादा बड़ी और बहुत ज़्यादा तेज़ी भी आ सकती है, तो अपनी रिस्क एपिटाइट को ध्यान में रखते हुए ही इन्वेस्टमेंट करना। बाकी यार मैं पर्सनली अपने यहाँ पर इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो में जो मीट ओरिएंटेड चिकन जो यहाँ पर प्रोडक्ट बनाने वाली कंपनियों में मैं पर्सनली इन्वेस्ट नहीं करता हूँ, इसलिए यहाँ पर से इस Company के अंदर भी मैं इन्वेस्टमेंट लॉन्ग टर्म के लिए तो सोचूंगा ही नहीं, और वैसे भी Company की वैल्यूएशन ज़्यादा ही है तो इसलिए इस ipo को इग्नोर करके चलने वाला हूँ, ठीक है। तो ये था हमारा प्लान इस ipo को लेकर। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय लव गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.